Hello students, let's start with another chapter in science, and in today's lesson we are going to learn my body. अपने शरीर के बारे में आज आप सीखने वाले हैं। तो इस लेसन को पढ़ने के बाद आप जो है अपने बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स के नाम बता सकते हैं और आप ये भी बता सकते हैं कि हमारे बॉडी पार्ट्स क्या करते हैं। अब इससे पहले कि हम लोग इस चैप्टर को पढ़ना शुरू करें, why don't we recite this poem together? और हाँ, मैं तो बस रिसाइट करके सुनाऊंगा, आप अपने टीचर की हेल्प से जो है इसका एक्शन भी करिएगा। My hands are for clapping, my arms can hug tight, my fingers can snap or can turn on the light. My legs are for jumping, my eyes help me see. This is my body and I love all of me. Should we start again? My hands are for clapping. ताली बजाइएगा। My arms can hug tight. आप जो है जोर से किसी को अपने बाहों में पकड़ने का एक्शन करिएगा। My fingers can snap. चुटकी बजाइएगा ऐसे। और can turn on the light. बिजली का स्विच दबाने का एक्शन करिएगा। My legs are for jumping. कूद के दिखाइएगा। My eyes help me see. कुछ देखने का एक्शन करिएगा। This is my body. Touch your body now. And I love all of me. Alright? चलिए, अब वो पता है that our bodies have many parts. हमारे शरीर में कई हिस्से हैं, right? See, this is our body. तो सबसे ऊपर हमारा क्या है? ये पूरा का पूरा हेड। हेड के ऊपर देखिए, ये जो काले काले देख रहे हैं ये क्या है? हेयर। हेयर के नीचे ये जो देख रहे हैं ना आप, this is eyebrow. ये आईज जो कि हमें देखने में हेल्प करते हैं, ईयर सुनने में हेल्प करते हैं, नोज हमें स्मेल करने में हेल्प करते हैं, और माउथ, इससे हम फूड भी खाते हैं और इसी से हमारी आवाज भी तो बाहर निकलती है ना। और ये रहा आपका नेक। नेक जो है वो आपके हेड को नीचे की बॉडी के साथ कनेक्ट करता है। ये हो गया आपका आर्म और ये हो गया आपका हैंड।
ये हो गया आपका पूरा का पूरा लेग, और ये जो नीचे वाला हिस्सा है that is called your foot, right. तो चलिए हमने अपने डिफरेंट बॉडी पार्ट्स को देख लिया और आपने भी अपने डिफरेंट बॉडी हैं, right. Now you know that each part of our body has its own function to perform. हमारे शरीर के हर एक हिस्से का अपना फंक्शन है, इसका अपना एक काम है। Arms and hands help us to write, eat, hold, twist and turn things. तो जो हमारे आर्म्स और हैंड्स हैं ये हमें जो है लिखने में, खाने में, चीजों को पकड़ने में, चीजों को घुमाने में, ट्विस्ट करने यानी कि मोड़ने में और टर्न करने यानी कि घुमाने में हेल्प करते हैं, राइट। देख रहे हैं ये बच्चे चाहे राइटिंग हो कि ईटिंग हो कि जंपिंग हो कि रनिंग हो, सॉरी जंपिंग तक में जो है या रनिंग, सब में अपने अलग अलग बॉडी पार्ट्स का यूज कर रहे हैं ना। Legs and feet help us to stand, walk, run, jump, skate and ride a cycle. हमारे लेग्स और ये फीट जो हैं ये हमें खड़े होने में, टहलने में, दौड़ने में, कूदने में, स्केटिंग करने में या साइकिल चलाने में हेल्प करते हैं, राइट। समझ में आ गई बात? एक काम करिए तो अब we use hands और लेग्स टू राइट, कौन सा सही ऑप्शन है उसको अंडरलाइन कर दीजिएगा। We jump with the help of legs, eyes. क्या आप अपने लेग्स की हेल्प से कूदते हैं या फिर अपनी आंखों की हेल्प से? इसको अंडरलाइन कर दीजिएगा। तो वेल हमने देखा यहाँ पर कि हमारे बॉडी पार्ट्स जो हैं वो हमें कई चीज करने में हेल्प करते हैं। और भी आगे हम जानते हैं, some parts of our bodies help us to know the world around us. हमारे बॉडीज के कुछ हिस्से जो हैं वो हमारे आसपास की दुनिया को जानने में हमारी मदद करते हैं, हेल्प करते हैं। They are our eyes, ears, nose, tongue and skin. कौन से हैं ये बॉडी पार्ट्स? तो हमारी आंखें, कान, नाक, टंग और हमारा स्किन। तो ये जो बॉडी पार्ट्स हैं जो कि हमें आसपास की दुनिया को जानने में हेल्प करते हैं, these are called sense organs. इन अंगों को हम क्या कहते हैं? Eyes, ears, nose, tongue and skin. इन्हें हम क्या कहते हैं? इन्हें हम कहते हैं sense organs. So can you touch and tell us your sense organs?
Touch your eyes, ears, nose, show your tongue and now touch your skin, right? चलिए, आपने अपने सभी सेंस ऑर्गन्स को टच कर लिया, राइट? अब हम जानते हैं कि कौन सा सेंस ऑर्गन हमें किस एक्टिविटी में हेल्प करता है। Alright, eyes help us to see. आंखें जो हैं ये हमें देखने में मदद करती हैं। Nose helps us to smell and breathe. नाक जो है वो हमें सूंघने में और सांस लेने में मदद करता है। Ears help us to hear. हमारे कान जो हैं वो हमें सुनने में मदद करते हैं। Tongue helps us to taste. Tongue जो है हमारा ये हमें स्वाद लेने में मदद करता है, right? We can taste sweet, sour and bitter things. हम जो है मीठा, सौर क्या कहते हैं खट्टा, और बिटर क्या कहते हैं तीता। तो हम सभी तरह का स्वाद जो है वो किससे ले सकते हैं? अपने टंग की हेल्प से। Skin helps us to feel. Skin जो है वो हमें चीजों को फील करने में, महसूस करने में हेल्प करता है। हम क्या फील करते हैं? तो we can feel heat, cold, smooth and rough. हम जो है गर्म, ठंडा, स्मूथ और रफ यानी कि खुरदरा, ये सारी चीजें हम फील कर सकते हैं। किसकी मदद से? अपने स्किन की मदद से। चलिए अब आप इस एक्टिविटी को क्विकली पूरा करिएगा। आपको ऐसी चीजों को टिक करना है जो कि मीठे लगते हैं और उन चीजों को जो है टिक करना है, क्रॉस करना है जो कि खट्टा लगता है, है ना। और जो कड़वा होता है उसकी लिस्ट ही नहीं है यहाँ पर, राइट। चलिए एक बार हम लोग फटाफट जो है रिवाइज कर लेते हैं कि इस चैप्टर में हमने क्या पढ़ा। तो हमारे बॉडी के कई पार्ट्स हैं, जैसे कि हेड, नाम लूंगा और आप उसको टच करिएगा, neck, arms, hands, legs, mouth, feet. हमारे 5 सेंस ऑर्गन्स भी हैं जो कि हमें आसपास की दुनिया को जानने में, महसूस करने में हेल्प करते हैं। आईज देखने में मदद करते हैं, ईयर्स सुनने में, नोज स्मेल करने में यानी कि सूंघने में, टंग स्वाद लेने में, स्किन फील करने में। Alright, so well that was it for this chapter. अगले सेशन में हम चैप्टर एंड एक्टिविटीज को करेंगे और अपनी पढ़ाई को, लर्निंग को और मजबूत करेंगे। Alright, see you in the next session. Bye bye.